हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं मैं कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं Virad Dubey आप लोगों का स्वागत करता हूं हमारे इस YouTube channel selection mentor में। और दोस्तों, आज हम जिस current affairs की बात कर रहे हैं ये 19 और 20 अप्रैल 2020 की current affairs है। दोस्तों, इस current affairs की पीडीएफ भी आप पा सकते हैं और पीडीएफ पाने के लिए आपको नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दिया हुआ है उनमें आपको ज्वाइन होना होगा और आप जब उससे ज्वाइन हो जाएंगे तो आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। ये पीडीएफ प्रेजेंट टाइम में जो वैकेंसीज निकली हुई हैं, चाहे वो यूपीएससी की हो या फिर वो यूपीपीसीएस की हो या फिर यूपी लेखपाल आदि की जो वैकेंसी जो निकली, इनके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसलिए ध्यान से पूरा वीडियो देखिएगा क्योंकि आने वाले जो एग्जाम्स हैं उनके लिए बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ से मिलने वाले हैं। तो चलिए पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, ले चलते हैं आपको। लिखा हुआ है National Institute of Rural Development and Panchayati Raj यानी NIRDPR has collaborated with which international organization for training community leaders through online to fight COVID-19? National Institute of Rural Development and Panchayati Raj ने ने कोविड 19 से लड़ने के लिए ऑनलाइन माध्यम से सामुदायिक नेताओं को प्रशिक्षित करने के लिए किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन संगठन के साथ सहयोग किया है? तो यहाँ पे उस अंतर्राष्ट्रीय संगठन का आपको नाम बताना है। तो इस अंतर्राष्ट्रीय संगठन का नाम है यूनिसेफ। ठीक है, क्या नाम है इसका? UNICEF, United Nation International Children Emergency Fund इसको बोलते हैं। तो यूनिसेफ के द्वारा ये किया गया है। इसका आंसर सही से याद रखेंगे आप। और मैंने अभी बताया, आप देखिए इसका फुल फॉर्म भी आपसे पूछा जा सकता है, NIRDPR का, National Institute of Rural Development and Panchayati Raj. ये हैदराबाद तेलंगाना में इसका जो है कह सकते हैं हेडक्वार्टर स्थित है और यूनिसेफ के साथ इसने जो है अभी मिल करके ट्रेनिंग प्रोग्राम चलाने की बात करी है, जिसमें 28.33 लाख कम्युनिटी लीडर्स जो है वो पार्टिसिपेट करेंगे और इसमें जो है कोविड 19 से किस तरीके से गांवों को बचाया जा सकता है इसकी जानकारी प्रोवाइड कराई जाएगी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Ministry of Home Affairs has issued the advisory to safeguard private individuals from using which video conference application. गृह मंत्रालय ने निजी व्यक्तियों को किस वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग एप्लीकेशन का उपयोग करने से बचने के लिए सलाह दी है? तो ये दोस्तों आजकल के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये जो ऐप है ये है जूम ऐप। जो बड़ी बड़ी कंपनीज हैं वे आजकल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए जूम ऐप का इस्तेमाल कर रही हैं, जिसमें एक साथ कई सारे लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं और मीटिंग वगैरह के लिए, ऑफिशियल मीटिंग्स के लिए इन ऐप्स का यूज़ ज़्यादा से ज़्यादा किया जा रहा है। लेकिन भारत की ओर से ऐसी ऐसा संदेह है कि चाइना के इस ऐप में किसी प्रकार की निगरानी करे जाने की संभावना है, या ये कह सकते हैं कि भारत के दृष्टिकोण से काफ़ी अच्छा ऐप नहीं माना जा रहा है, इसलिए इसको यूज़ करने से मना किया जा रहा है। ठीक है, तो आप ध्यान रखेंगे कि जूम ऐप जो है ये मना किया जा रहा है। जूम ऐप वास्तविक रूप में अगर देखा जाए तो ये अमेरिकन एप्लीकेशन है, लेकिन इस एप्लीकेशन के लिए जो सर्वर है वो चाइना में है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। ठीक है, वैसे तमाम सारे कह सकते हैं कि चाइनीज़ ऐप हम लोग यूज़ करते हैं तो वो काफ़ी हद तक कह सकते हैं कि अगर इनको यूज़ करने से बचें तो ज़्यादा ठीक रहेगा। यहाँ पे लिखा हुआ था cyber coordination centre C cord, इसको शॉर्ट में क्या बोलेंगे, साई cord, C Y C O R D cord, ठीक है। तो cyber coordination centre under the ministry of home affairs, तो आपको ये क्लियर हो गया कि साइबर कोऑर्डिनेशन सेंटर किसके अंतर्गत आता है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंतर्गत आता है, गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। और गृह मंत्री इस समय कौन है आपको मालूम है, अमित शाह जी हैं। Has issued an advisory to safeguard the private individuals who use the video conferencing app. उन्होंने एक एडवाइजरी जारी की है, एक सलाह दी है कि जो है बचें आप जूम ऐप का इस्तेमाल करने से, ठीक है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए जो जूम ऐप यूज़ किया जाता है मीटिंग वगैरह के लिए, इन सब चीज़ों के लिए बचना चाहिए। और गवर्नमेंट ऑफिसर्स को भी ये सलाह दी गई है, स्टेट्स एंड गवर्नमेंट ऑफिसर्स जो हैं उनको भी ये सलाह दी गई है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, लिखा है what is the percentage drop in India India's emergency subsidy between financial year 17 to 19 as per mapping India's energy subsidy 2020। Bharat की ऊर्जा सब्सिडी 2020 के अनुसार भारत की ऊर्जा सब्सिडी वित्त वर्ष 17 से वित्त वर्ष 19 तक के लिए में कितनी प्रतिशत की गिरावट मतलब देखी गई है या कितनी प्रतिशत की गिरावट रही है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है आपका 35%, 35% की गिरावट देखी गई है, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ पूरा detail, according to the study mapping India's energy subsidy 2020, mapping India's energy subsidy 2020 की स्टडी के अकॉर्डिंग एक डेटा रिलीज किया गया है। क्या रिलीज किया गया? Released by the International Institute of Sustainable Development IISD and the Council of Energy Environment and Water, ठीक है। इसको शॉर्ट में क्या कहेंगे, CEEW, ठीक। India's energy subsidy drop is 35%। तो इन रिपोर्ट्स के अनुसार इंडिया की सब्सिडी ड्रॉप जो है, सब्सिडी जो है वो कितनी गिर गई है, 35% तक जो है वो ड्रॉप हो गई है। किस फाइनेंशियल ईयर के लिए? फाइनेंशियल ईयर 17 से 19 के लिए, ठीक है। आगे लिखा हुआ है under which section of disaster management act 2005 spitting in public is offence now. आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 की किस धारा के तहत सार्वजनिक जगह में थूकना अब अपराध है? अब ये तो भाई आ, इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ी समस्या हो गई, क्योंकि चलते फिरते तो बहुत सारे लोग कहीं पर भी थूक देते हैं, कहीं पर भी गंदगी फैला देते हैं। लेकिन आपको मालूम है कि जिस तरीके से कोरोना वायरस फैल रहा है, इस तरीके से जो लार्वा है, स्लाइवा जो हमारे लार्वा कह रहे हैं, स्लाइवा जो हमारे मुंह में होता है वो काफ़ी जो थूक के साथ बाहर आ जाता है, उसमें जो है दिक्कत हो सकती है। इसलिए एक नियम बनाया गया कि पब्लिक प्लेसेस पे थूकना मना है, जुर्माना है उस पर। तो ये जुर्माना किस सेक्शन के अंतर्गत रखा गया है? आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के किस सेक्शन में है? ये है 51 बी में। किस में है ये? ऑप्शन नंबर बी टू में जो लिखा हुआ है, section number 51 B. Under the consolidated revised guidelines issued by the Ministry of Home Affairs, ये जो गाइडलाइंस हैं मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा 15 अप्रैल 2020 को, है ना, affairs on 15 April 2020 in the wake to extension of lockdown till till three May spitting has been made punishable offence punishable with a fine under section 51 B of the disaster management act. यानी कि आपको इसके लिए अगर आप थूकते हैं सार्वजनिक जगहों पर और खासकर लॉकडाउन के समय में अगर आप थूकते हैं तो आपको क्या कर, कर दिया जाएगा, जुर्माना भरना पड़ेगा। जो लॉकडाउन है वो आगे कहाँ आगे जो है वो तीन मई तक एक्सटेंड किया गया है। अगला क्वेश्चन है, name the quarantine sorry name the countries other than Asian countries which is attend ASEAN plus three summit on COVID nineteen response. Quarantine शब्द इस तरह बोल गया क्योंकि आजकल जान ही रहे हैं कि दिमाग में दो ही चीज़ें हैं, क्वारंटीन, कोविड नाइन्टीन, ठीक है। तो ये बाय डिफ़ॉल्ट मतलब कह सकते हैं बाय मिस्टेक जो है इस तरीके की चीज़ें हो जा रही हैं। तो लिखिए, आसियान देशों के अलावा उन देशों के नाम बताने हैं जिन्होंने कोविड नाइन्टीन की प्रतिक्रिया में आसियान के साथ तीन शिखर सम्मेलन में, आसियान के साथ तीन और लोग हैं जिन्होंने शिखर सम्मेलन में भाग लिया है, ठीक है। तो ये तो कौन से तीन और कंट्रीज हैं जिन्होंने आसियान के सम्मेलन में भाग लिया है, इसके बारे में आपको बताना है। तो यहाँ पर इसका, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर एक, China, Japan and South Korea. तो इसको जरा डिटेल देख लेते हैं एक बार। सबसे पहले एशियान का full form, association of South East Asian nation. तो आपको यहाँ पर इसका फुल फॉर्म देखने को मिलेगा, association of South East Asian nation. इन्होंने एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से अभी एक समिट कराई थी जो कि किसकी अध्यक्षता में हुई थी, वो हुई थी, यहाँ पर नाम लिखा हुआ है देखिए इस जगह पर, ये ये न्गुयेन ज़ुओंग फुक, ठीक है, ये प्राइम मिनिस्टर हैं वियतनाम के, इनकी अध्यक्षता में कराई गई है मीटिंग आसियान की। और आसियान में दस देश यहाँ पर शामिल हैं और उन दस देशों के नाम भी यहाँ पर आपको लिखे हुए मिलेंगे, Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, the Philippines, Singapore, Thailand and Vietnam, ठीक है। तो वियतनाम में जो इसमें अध्यक्ष रहे हैं। और साथ ही साथ यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि इसके बाद, इस मीटिंग के बाद क्या हुआ, इस मीटिंग के बाद ये जो जो लोग थे, लिखा हुआ है above mention meet virtual special ASEAN along with China, Japan and South, यानी एशियन कंट्रीज के साथ अलग से फिर चाइना, जापान और साउथ कोरिया के साथ भी मीटिंग करी गई है। तो ये एशियान प्लस थ्री कहला रहे हैं, ये मिलकर के क्या कहला रहे हैं, एशियान प्लस थ्री, यानी थ्री कौन, China, Japan and South Korea, ठीक है। तो ये समिट हुई है और ये किसके लिए हुए, कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए या उसके उससे बचने के लिए और उसके प्रभावों को कम करने के लिए हुई है। What is the decline in capital utilization in third quarter of 2019-20 as per 48th round of quarterly order book investors and capacity utilization survey released by RBI. तो आरबीआई द्वारा जारी ऑर्डर बुक इन्वेंट्री और क्षमता उपयोग सर्वेक्षण यानी ओबेकस जिसको बोलते हैं, इसको शॉर्ट में ओबेकस बोला जा सकता है। ओबेकस के 48वें दौर के अनुसार यानी 48वीं मीटिंग के अनुसार 2019-20 की तीसरी तिमाही में कैपिटल यूटिलाइजेशन में कितनी गिरावट आई है? तो कैपिटल यूटिलाइजेशन में गिरावट आई है 68.6% की। कितनी गिरावट आई है? 68.6% की गिरावट आपको यहाँ पर देखने को मिलती है, जबकि सेकंड क्वार्टर में आपको 2019 के सेकंड क्वार्टर में आप देखिए तो 69.1% रही हुई। ठीक है, What is the amount that will be provided to refinance NABARD, SIDBI and NHB? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है आपके एग्जाम के लिए, खासकर अगर आप यूपीएससी पीएससी की तैयारी कर रहे हैं और यदि अगर आप तैयारी कर रहे हैं लेखपाल की, तो नाबार्ड, सिडबी और एनएचबी को पुनर्वित्त प्रदान करने के लिए राशि क्या है? तो पुनर्वित्त प्रदान करने के लिए राशि पचास हज़ार करोड़ रुपए है। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? फोर्थ नंबर हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। A special refinance facility for an amount of rupees fifty thousand crore will be provided to prime premier financing institutions that will further help in refinancing small and medium finance institutions. तो देखिए जितनी भी S M S M E, S M M Es हैं उनकी सहायता करने के लिए और जो छोटे लघु वगैरह जो उद्योग हैं उनको रिफाइनेंस करने के लिए, उनको लोन वगैरह देने के लिए यहाँ पर बात कही जा रही है कि जिससे कि स्मूथ फंक्शनिंग हो सके, बिजनेस हो सके। आपको सबको मालूम है कि कोविड नाइन्टीन के कारण बिजनेस अब ठप हो चुका है, सबको पैसे की ज़रूरत पड़ेगी, तो ये पैसे की कमी ना पड़े इसलिए लिखा है द फंडिंग डिवाइड, जो फंड दिया गया है वो टोटल फंड कितने का है? पचास हज़ार का। वो जो फंड पचास हज़ार करोड़ का दिया गया है तो वो तीनों बैंकों में से किसको किसको कितना कितना दिया गया है, तो वो यहाँ पर डिटेल किया गया है, जरा उसको भी देख लीजिए एक बार, ये भी इंपॉर्टेंट है। Twenty five thousand crore, twenty five thousand crore for National Bank for Agriculture and Rural Development यानी कि नाबार्ड के लिए है। नाबार्ड का फुल फॉर्म बहुत पूछा जाता है कई बार, लेकिन आप लोग कई बार गलती कर देते हैं। देखिए नाबार्ड का फुल फॉर्म है नेशनल बैंक फॉर एग्रीकल्चर, ठीक है। तो कई लोग नेशनल एग्रीकल्चर बैंक बोल देते हैं, तो नेशनल एग्रीकल्चर बैंक नहीं है, नेशनल बैंक फॉर एग्रीकल्चर है, ठीक है। N A stand for national, not N stand for national and A for agriculture, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, इसका ध्यान रखना है। उसके बाद twenty five thousand crore for National Agriculture Bank हमने बता दिया, and rupees fifteen thousand crore for Small Industries Development Bank यानी सिडबी, ठीक है, और टेन थाउजेंड करोड़ जो है वो नेशनल हाउसिंग बैंक यानी एन एच बी के लिए दिया गया है, और ये अपने अपने सेक्टर में लोन प्रोवाइड करने में सहायता कर सकेंगे। अगला क्वेश्चन है, name the person who has been appointed as the ambassador of World Wildlife Fund यानी W W W India's environment education programme. उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसे विश्व वन्य जीव कोष, जिसको कि हम जो है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ बोलते हैं, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड, भारत के पर्यावरण शिक्षा कार्यक्रम का राज, राजदूत नियुक्त किया गया है। तो आपको बताना है उस व्यक्ति का नाम। तो इन व्यक्ति का नाम क्या है? इनका नाम है विश्वनाथन आनंद, ठीक है। विश्वनाथन आनंद को आप सब लोग जानते होंगे, ये हमारे ग्रैंड मास्टर हैं।
Five time world chess championship Viswanathan Anand was appointed as ambassador of WWF India's environment education programme. तो जो वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड के अंतर्गत जो पशुओं से संबंधित, जीवों से संबंधित, अन्य जीवों से संबंधित जो जानकारी है, लोगों को शिक्षा और उससे जागरूकता प्रदान करने का जो पहल है इंडिया का, उसके लिए एम्बेसडर चुना गया है विश्वनाथन आनंद जी को। अगला क्वेश्चन है, name the earth size ex explo exoplanet exoplanet which has found by scientist of NASA. ठीक है, तो नासा के साइंटिस्ट के द्वारा हाल ही में आपको बताना है कि कौन सा एक्सोप्लैनेट खोजा गया है, पृथ्वी के आकार के एक्सोप्लैनेट का नाम जो नासा के द्वारा वैज्ञानिकों द्वारा पाया गया था। तो एक्सोप्लैनेट क्या होते हैं? जो ऐसे प्लैनेट्स, ऐसे संभावित प्लैनेट्स जो हमारा जो सौर मंडल होता है, जैसे मान लेते हैं सन है, सन के चारों ओर उसके जो सौर मंडल में चक्कर लगाने वाले जो ग्रह हैं, इनसे बाहर यदि अगर कोई प्लैनेट पाया जाता है जो अपने किसी तारे के चारों ओर चक्कर लगा रहा है, जो अपने किसी तारे के चारों ओर चक्कर लगा रहा है, तो इसमें माना जा सकता है कि संभावित एक्सोप्लैनेट यही होते हैं जो हमारे सौरमंडल से बाहर कोई प्लैनेट पाए जाते हैं। तो तो इस प्लैनेट का नाम क्या है? ऐसा एक प्लैनेट जो है वो नासा के द्वारा खोजा गया है, तो उस प्लैनेट का नाम क्या है यहाँ पर? उस प्लैनेट का नाम है Kepler one six four nine C, sixteen forty nine C. ठीक है, तो यहाँ पर एक पॉइंट यहाँ पे लिखा हुआ है, a team of scientist of US space agency NASA. NASA का फुल फॉर्म यहाँ पर देखिए, National Aeronautics and Space Administration, NASA का फुल फॉर्म हो गया। तो the team of scientist as USA US space agency NASA has discovered an earth size exoplanet called Kepler 1649 orbiting in its red dwarf stars habit, uh, habitable zone, and it was it was spotted while observing old data of its Kepler space telescope, which the agency retired in nineteen twenty, uh, twenty eighteen, 2018. तो यहाँ पर नासा के द्वारा एक एक्सोप्लैनेट खोजा गया है जिसको बताया जा रहा है कि वो अर्थ के साइज का ही है, अर्थ के आकार का ही है, और अपने जीवन जीने के लिए जहाँ पर उसको पानी मिल सके संभावित क्षेत्र में वो क्या कर रहा है, अपने स्टार के चारों ओर चक्कर लगा रहा है। और उसकी खोज जो है वो ऐसे दूरदर्शी से हुई है जिसको 2018 में रिटायर कर दिया गया था। Find the geospatial platform geospatial platform for which platform which was prepared and managed by Survey of India. तो जियो स्पेशल प्लेटफॉर्म का नाम बताना है जिसे सर्वे ऑफ इंडिया यानी एस ओ आई द्वारा तैयार और प्रबंधित किया गया है। तो ये जो प्लेटफॉर्म है, इस प्लेटफॉर्म का नाम है सहयोग। इस प्लेटफॉर्म का नाम क्या है? सहयोग। ये मोबाइल एप्लीकेशन सहयोग के बारे में है। The mobile application Sahyog and the web portal, यहाँ पर लिखा है India maps dot G O V dot in slash S O I app forward slash. ये पोर्टल के बारे में फिर से पढ़ दे रहा हूँ। Mobile application Sahyog and the portal prepared and managed by the Survey of India SOI will uh, complement the Aarogya Setu mobile application launched by the Government of India for contact tracing, public awareness and self-assessment objectives. तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, ये एक सहयोग नाम का एक मोबाइल ऐप है जो कहीं ना कहीं आरोग्य सेतु जो एप्लीकेशन है जो लॉन्च किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से, जो कि किस लिए था, जिससे कि लोगों की ट्रेसिंग की जा सके कोविड नाइन्टीन के जो जो कह सकते हैं कि व्यक्ति से प्रभावित व्यक्ति है उनकी ट्रेसिंग करने के लिए, पब्लिक में अवेयरनेस फैलाने के लिए, सेल्फ असेसमेंट ऑफ प्रोग्राम्स चलाने के लिए, इन सब ऑब्जेक्टिव से जो आरोग्य सेतु चलाया गया है उस उसी की तर्ज पर अगर देखा जाए तो सहयोग नाम का भी एक मोबाइल एप्लीकेशन आपके सामने प्रस्तुत है। Name the person who authored the book title Shuttling to the Top the Survey of PV Sindhu. Shuttling to the Top the story of PV Sindhu, उस व्यक्ति का नाम बताना है जिसे shuttling to the top the story of PV Sindhu नामक पुस्तक लिखी है। तो जिसने लिखी है उनका नाम क्या है? उनका नाम है कृष्णा स्वामी वी. उनका नाम क्या है? कृष्णा स्वामी वी. तो इन्होंने ये किताब लिखी हुई है और ये किताब जो है वो अमेजन के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे जो है वो पब्लिश भी करी गई है, क्योंकि लॉकडाउन का चल रहा है समय, तो फिजिकल ये बुक जो है मार्केट में नहीं दी जा सकी। इसके अलावा दो और बुक्स हैं जिनको अमेजिंग अमेजन जो कह सकते हैं कंपनी है उसके डिजिटल प्लेटफॉर्म पे इसको पब्लिश किया गया है। अगला क्वेश्चन है, the world haemophilia day is celebrated annually on. प्रत्येक वर्ष विश्व हीमोफीलिया दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व हीमोफीलिया दिवस प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है भाई सत्रह अप्रैल को। कब मनाया जाता है? सत्रह अप्रैल को। और सत्रह अप्रैल को ये जो विश्व हीमोग्लोबिन हीमोफीलिया दिवस जो मनाया गया है उसकी जो थीम रही है इस बार की वो रही है get plus involve, get plus involve. ये थीम आपको ज़रूर ध्यान रखनी है। क्लियर है ना बात? ये बात आपको ध्यान रखनी है। और हर साल सत्रह अप्रैल को ये क्यों मनाया जाता है? इसलिए मनाया जाता है क्योंकि डब्ल्यू एच एफ यानी कि world federation of haemo haemophilia, ठीक है, उसके जो आ, उसके जो फाउंडर थे उनकी बर्थ एनिवर्सरी है ये, इसी वजह से सत्रह अप्रैल को हर बार वर्ल्ड हीमोफीलिया डे मनाया जाता है।
दोस्तों ये थी कुछ इंपॉर्टेंट current affairs जिसे अभी अभी आपने सुना, समझा, और अगर आपको एक बार पसंद आया तो आप इसे लाइक करिए, इसे शेयर करिए और किसी क्वेश्चन से रिलेटेड कोई क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमसे ज़रूर पूछिए। दोस्तों इसकी पीडीएफ आपको नीचे जो कॉन्टैक्ट नंबर लिखे हुए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पर अगर आप ज्वाइन हो जा, हो चुके होंगे तो आपको मिल जाएगी। अगर ज्वाइन नहीं हुए हैं तो प्लीज़ ज्वाइन करिए और हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। इसे सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे कि आपको हमेशा नोटिफिकेशंस मिलते रहें। नोटिफिकेशंस के लिए बेल भी दबा लीजिएगा। Thank you and have a good day ahead.